Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग Antonyms का Part-13 करेंगे। इससे पहले की सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर अभी भी उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी रह गया है तो उसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले वर्ड की तरफ। पहला वर्ड है हेरेटिकल। हेरेटिकल का मतलब होता है अनऑर्थोडॉक्स, मतलब ऐसा व्यक्ति जो कि अपरंपरागत हो या फिर रूढ़ी विरुद्ध हो, उसे बोलते हैं हेरेटिकल। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is contradictory. Contradictory का मतलब हो जाता है इन अपोजिशन, मतलब विरोधात्मक या प्रतिकूल। ऑप्शन बी इज डाउटफुल, मतलब अनसर्टेन, अनिश्चित या फिर संदिग्ध। Option C is impious. Impious मतलब अनहोली, ऐसा व्यक्ति जो भगवान या धर्म में विश्वास नहीं रखता हो। And option D is orthodox. Orthodox का मतलब हो जाएगा रूढ़िवादी, ऐसा व्यक्ति जो प्राचीन परंपराओं का अनुसरण करता हो, उसे बोलते हैं ऑर्थोडॉक्स। तो हमने सभी ऑप्शंस के मीनिंग जान लिए और ये जो हमारा वर्ड है हेरेटिक, हेरेटिकल विच मीन्स अनऑर्थोडॉक्स, इसका अपोजिट हो जाएगा ऑप्शन डी ऑर्थोडॉक्स, मतलब रूढ़िवादी। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा इम्प्लीकेट। इम्प्लीकेट का मतलब हो जाता है लपेटे में लेना, मतलब to show someone to be involved in a crime, मतलब किसी को ये महसूस कराना कि उसने कोई क्राइम किया है या वो किसी गुनाह में फंसा हुआ है, इसी को बोलते हैं implicate. Option A is exonerate. Exonerate का मतलब हो जाएगा to say officially that somebody was not responsible for something bad that happened, मतलब किसी को दोषमुक्त घोषित करना, इसी को बोलते हैं impersonate. Option C is complicate. Complicate का मतलब हो जाएगा to make something difficult to understand, मतलब किसी चीज़ को उलझा देना और ऐसे उलझाना कि फिर वो समझ ना आए। Option D is impose. Impose का मतलब हो जाएगा अपनी शक्ति या अधिकार के बल पर नियम आदि को मनवाना या थोपना। तो हमने सभी ऑप्शंस के मीनिंग जान लिए और ये जो वर्ड है इम्प्लीकेट, इसका एंटोनिम होगा ऑप्शन ए एक्सोनरेट, क्योंकि इम्प्लीकेट का मतलब हो जाता है किसी को किसी दोष में फंसाना या उसे ये महसूस कराना कि उसने वो गुनाह किया है, वह क्राइम किया है, और एक्सोनरेट का मतलब हो जाता है किसी को दोषमुक्त घोषित करना। आगे बढ़ते हैं।
अगला वर्ड है आइसोलेशन। आइसोलेशन का मतलब हो जाता है सेपरेशन, मतलब अलगाव या पृथक्करण। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is segregation. Segregation का मतलब भी होता है सेपरेशन, मतलब अलग करना या पृथक्करण। Option B is association. Association का मतलब होगा यूनियन या फिर अलायंस या फिर कोलिजन भी बोलते हैं इसे, मतलब जुड़ाव, संयोग या सहकारिता। Option C is seclusion. Seclusion का मतलब हो जाएगा आइसोलेशन या सॉलिट्यूड, मतलब वही separation. Option D is deportation. Deportation का मतलब हो जाएगा निर्वासन या फिर देश निकाला। तो हमने सभी ऑप्शंस के मीनिंग जान लिए और ये जो वर्ड है आइसोलेशन विच मीन्स सेपरेशन, इसका अपोजिट हो जाएगा ऑप्शन बी एसोसिएशन, क्योंकि एसोसिएशन का मतलब हो जाता है अलायंस या फिर यूनियन। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा बेनिफैक्टर। बेनिफैक्टर का मतलब हो जाता है ऐसा पर्सन जो कि फाइनेंशियली दूसरे लोगों की हेल्प करे, दूसरे लोगों को आर्थिक रूप से सपोर्ट करे, मतलब परोपकारी, उपकारी या फिर दानी। ऑप्शंस पे आ जाते हैं। Option A is helper. Helper मतलब मददगार, जो दूसरे लोगों की सहायता करे। Option B is victor. Victor मतलब विनर, चैंपियन, विजेता। Option C is disciple. Disciple का मतलब हो जाएगा फॉलोअर, मतलब अनुयायी या फिर शिष्य, चेला। And option D is enemy. Enemy का मतलब हो जाएगा शत्रु, दुश्मन। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए और ये जो वर्ड है बेनिफैक्टर, जिसका मतलब हो जाता है हेल्पर, मतलब जो दूसरों की हेल्प करे, दूसरों को फाइनेंशियली हेल्प करे, इसका अपोजिट हो जाएगा ऑप्शन डी एनिमी, मतलब दुश्मन। क्योंकि बेनिफैक्टर जो है ये हमारे दोस्त की तरह ही हुआ ना, जो हमारी मदद करे वो हमारा दोस्त होता है, इसका अपोजिट हो जाएगा दुश्मन, एनिमी। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा पोटेंट। पोटेंट का मतलब हो जाता है a person who is very powerful या स्ट्रांग, मतलब ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली या प्रभावशाली हो, उसे बोलते हैं पोटेंट। ऑप्शंस पे चलते हैं। Option A is inefficient. Inefficient का मतलब हो जाता है ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिविटी ना देता हो या कोई भी ऐसी चीज़ जिससे मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी ना मिलती हो, असक्षम, इसे बोलेंगे inefficient. Option B is soft. Soft का मतलब हो जाएगा नरम, मुलायम, कोमल। Option C is fragile. Fragile का मतलब होता है ब्रिटल या फिर डेलिकेट, ऐसी चीज़ जो कि इजीली ब्रेक हो जाए उसे बोलते हैं fragile. And option D is weak, मतलब दुर्बल या कमज़ोर। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए और ये जो वर्ड है potent which means powerful, strong, इसका अपोजिट हो जाएगा ऑप्शन डी वीक, मतलब कमज़ोर या दुर्बल। तो होप आपको ये सभी वर्ड्स क्लियर हैं।
तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वर्ड्स डिस्कस किए। आई होप आप सभी को इन सभी वर्ड्स के मीनिंग क्लियर होंगे। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेंगी। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.